सो हे गाई सेलकम टू माईनी ब्लोग आप लोग कैसे हैं उम्मिद करता हूँ कि आप सब एक दम मासत होंगे तो दोस्तो आज मैं जा रहा हूँ ना फिर से हारुम रसीद का मेला दिखाने आप सभी को दोस्तो मैं आप से भी को बता दू मेला लगे हुए आठ दिन हो गए ठी से फनीचर वगएरा या फिर घर में आप जितना समान यूज करते हो ना उस मेले में हर एक समान मिल जाता है तो वह तीन चार दिन की बाद में सिर्फ लोग करने जाते हैं वहाँ पे खरीद देते हैं तो मेला अभी वैसे को वैसे है लोग खरीदारी कर रहे हैं वहाँ पे तो चलो मैं आप सभी को दिखाता हूं एक अपते बाद आठ दिन के बाद वहाँ पर मेला कैसे लगा हुआ तो चलो वहीं पर चलके फिर आप सभी से मिलते हैं तो फाइनले दोस्तों आप लोग देख सकते हो हम लोग मेले में एकदम पहुंच चुके हैं वाई यहीं से मेला इस्टार्ट था और आप लोग देख सकते हो यहां पर इतना भीड़ था इतना भीड़ था वाई चलने का जगह नहीं था लेकिन यहां पर देख सकते हो पूरा वाला विजूला वैसे को ऐसे है और पूरा दुकान आप लोग देख सकते हो सेम टू सेम वैसे है ऐसे पता चला है कि मेले का भी सुरुवात हो रहा है जबकि मेला खतम हो चुका है आप लोग देख सकते हो पूरा दुकान वैसे लगा हुआ है लोग अभी भी यहां पर अपन टक्टर जा रहा है तो टक्टर के आगे चलते हैं फिर आप सभी को दिखाते हुं देख सकते हो, इदर साइड में फरनीचर का यहांपे समान मिला है, तक्ता हो गहरा, इस्टूल हो गहरा, जो कुछ भी आप लेना चाहते हो ना इस मेले में आपको मिल जाएगा घर का हर एक समान मिल जाएगा तो ये लोग अभी भी बेच रहे हैं आप लोग देख सकते हो पूरा दुकान वो ऐसे लगा वो सिर्फ पब्लिक कम हुई है तो थोड़ा आगे चलते हैं फिर आप सभी को दिखाते हैं ये दुखू भाई ये सब दुक मेरा हारून रसीद का मेला अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करो और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो चलो मिलते हैं फिर किसी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाए